हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class seven Hindi वसंत के अंतर्गत चैप्टर नंबर ट्वेल्व कंचा। हमारे पाठ का नाम क्या है? कंचा। तो बच्चों, सबसे पहले आइए पढ़ते हैं पाठ, उसके बाद हम आपको बताएंगे पाठ का सारांश और अंत में पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो चलिए आप भी हो जाएं तैयार और हमारे साथ साथ पढ़ें पाठ कंचा। तो बच्चों, आप ध्यान दें, ये है आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व और चैप्टर का नाम क्या है? कंचा। आइए पढ़ते हैं पाठ। वह नीम के पेड़ों की घनी छांव से होता हुआ सियार की कहानी का मजा लेता आ रहा था। हिलते डुलते उसका बस्ता दोनों तरफ झूमता खनकता था। स्लेट कभी छोटी शीशी टक शीशे टकराती तो कभी पेंसिल से। यूं वे सब उस बस्ते के अंदर टकरा रहे थे, मगर वह न कुछ सुन रहा था न कुछ देख रहा था। उसका पूरा ध्यान कहानी पर केंद्रित था। कैसी मज़ेदार कहानी कौवे और सियार की। सियार कौवे से बोला, प्यारे कौवे, एक गाना गाओ ना, तुम्हारा गाना सुनने के लिए तरस रहा हूँ। कौवे ने गाने के लिए मुंह खोला तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर गिर पड़ा। सियार उसे उठाकर नौ दो ग्यारह हो गया। तो बच्चों, आप जानते हैं ना, नौ दो ग्यारह होने का मतलब होता है भाग जाना। वह जोर से हंसा, बुद्धू कौवा। वह चलते चलते दुकान के सामने पहुंचा। वहां अलमारी में कांच के बड़े बड़े जार कतार में रखे थे। आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर यह है दुकान और यह है दुकानदार, ये है अप्पू जिसकी हम कहानी पढ़ रहे हैं, और ये है जार में रखे हुए बड़े बड़े कंचे। उसमें चॉकलेट, पिपरमेंट और बिस्कुट थे। उसकी नज़र उनमें से किसी पर नहीं पड़ी। क्यों देखे, उसके पिताजी उसे ये चीज़ें बराबर ला देते हैं। फिर भी एक नए जार ने उसका ध्यान आकृष्ट किया। वह कंधे से लटकते बस्ते का फीता एक तरफ हटाकर उस जार के सामने खड़ा टुकुर टुकुर ताकता रहा। नया नया जार लाकर रखा गया है, उससे पहले उसने वह चीज़ यहाँ नहीं देखी है। पूरे जार में कंचे हैं, हरी लकीर वाले बढ़िया सफ़ेद गोल कंचे, बड़े आंवले जैसे कितने खूबसूरत हैं। अब तक ये कहाँ थे? तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये हैं देखिए कंचे, आंवले जैसे कंचे, बड़े बड़े और बहुत सुंदर हैं ये। शायद दुकान के अंदर अब दुकानदार ने दिखाने के लिए बाहर रखा होगा।
उसके देखते देखते जार बड़ा होने लगा। वह आसमान सा बड़ा हो गया तो वह भी उसके भीतर आ गया। वहाँ और कोई लड़का तो नहीं था, फिर भी उसे वही पसंद था। छोटी बहन के हमेशा के लिए चले जाने के बाद वह अकेले ही खेलता था। वह कंचे चारों तरफ बिखेरता मजे में खेलता रहा। तभी एक आवाज़ आई, लड़के तू उस जार को नीचे गिरा देगा। वह चौंक उठा। जार अब छोटा बनता जा रहा था। छोटे जार में हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे, छोटे आंवले जैसे। सिर्फ दो जने वहाँ हैं, वह और बूढ़ा दुकानदार। दुकानदार के चेहरे पर कुछ चिड़चिड़ाहट थी। मैंने कहा ना, जो चाहते हो वह मैं निकाल कर दूं। वह उदास हो अलग खड़ा रहा। क्या कंचा चाहिए? दुकानदार ने जार का ढक्कन खोलना शुरू किया। उसने निषेध में सिर हिलाया। तो फिर सवाल खूब रहा, क्या उसे कंचा चाहिए? क्या चाहिए? उसे खुद मालूम नहीं है। जो भी हो, उसने कंचे को छू कर देखा। जार को छूने पर कंचे का स्पर्श करने का एहसास हुआ। अगर वह चाहता तो कंचा ले सकता था। आगे आप ध्यान दें बच्चों, लिया होता तो स्कूल की घंटी सुनकर वह बस्ता थामे हुए दौड़ पड़ा। देर से पहुंचने वाले लड़कों को पीछे बैठना पड़ता है। उस दिन वही सबके बाद पहुंचा था, इसलिए वह चुपचाप पीछे की बेंच पर बैठ गया। आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर ये हैं स्कूल में बच्चे और बेंच पर बैठे हुए, और वे सबसे पीछे आकर बैठ गया। यहाँ पर कौन था ये? अप्पू। आइए अभी देखते हैं कहानी में, ये सब आपको मालूम हो जाएगा। सब अपनी अपनी जगह पर हैं। रामन अगली बेंच पर है, वह रोज़ समय पर आता है। तीसरी बेंच के आखिर में मल्लिका के बाद अम्मू बैठी है। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पर मल्लिका के बाद अम्मू बैठी, ये है मल्लिका, ये है अम्मू, और रामन ये बैठा है, सबसे आगे बैठता है हमेशा। जॉर्ज दिखाई नहीं पड़ता लड़कों के बीच। जॉर्ज ही सबसे अच्छा कंचे का खिलाड़ी है। कितना भी बड़ा लड़का उसके साथ खेले, जॉर्ज से मात खाएगा। मात का मतलब बच्चों, मात खाना मतलब हार जाना। हारने पर यूं ही विदा नहीं हो सकता। हारे हुए को अपनी बंद मुट्ठी जमीन पर रखनी होगी। तब जॉर्ज कंचा चलाकर बंद मुट्ठी के जोड़ों की हड्डी तोड़ेगा।
जॉर्ज क्यों नहीं आया? अरे हाँ, जॉर्ज को बुखार है ना, उसे रामन ने यह सूचना दी थी। उसने मल्लिका को सब बताया था। जॉर्ज का घर रामन के घर के रास्ते में पड़ता है। अप्पू कक्षा की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। तो बच्चों, आपने देखा ना, इस बच्चे का नाम क्या था? अप्पू, जो कि कंचों पर जिसका ध्यान था और वह कक्षा में ध्यान नहीं दे रहा था। मास्टर जी, उसने हड़बड़ी में पुस्तक खोलकर सामने रख ली। रेलगाड़ी का सबक था। रेलगाड़ी, रेलगाड़ी, पृष्ठ सैंतीस। घर पर उसने यह पाठ पढ़ लिया है। मास्टर जी बीच बीच में बेंत से मेज ठोकते हुए ऊंची आवाज़ में कह रहे थे, बच्चों तुम में से कई ने रेलगाड़ी देखी होगी। उसे भाप की गाड़ी भी कहते हैं, क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ति से ही चलता है। भाप का मतलब पानी से निकलती भाप से है। तुम लोगों के घरों के चूल्हे में भी। अप्पू ने भी सोचा, रेलगाड़ी, उसने रेलगाड़ी देखी है। छुक छुक, यही रेलगाड़ी है। वह भाप की भी गाड़ी का मतलब। मास्टर जी की आवाज़ अब कम ऊंची थी। वे रेलगाड़ी के हर एक हिस्से के बारे में समझा रहे थे। पानी रखने के लिए खास जगह है, इसे अंग्रेजी में बॉयलर कहते हैं। यह लोहे का बड़ा पीपा है। लोहे का एक बड़ा कांच का जार, उसमें हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे, बड़े आंवले जैसे। जॉर्ज जब अच्छा होकर आ जाएगा तब उससे कहेगा। उस समय जॉर्ज कितना खुश होगा। सिर्फ वे दोनों खेलेंगे और किसी को साथ खेलने नहीं देंगे। उसके चेहरे पर चौक का टुकड़ा आ गिरा। अनुभव के कारण वह उठकर खड़ा हो गया। मास्टर जी गुस्से में हैं। अरे तू उधर क्या कर रहा है? उसका दम घुट रहा था। बोला, बोल। वह खामोश खड़ा रहा। क्या नहीं बोलेगा? वे अप्पू के पास पहुंचे। सारी कक्षा सांस रोके हुए उसी तरफ देख रही है। उसकी घबराहट बढ़ गई। मैं अभी किसके बारे में बता रहा था? कर्मठ मास्टर जी उस लड़के का चेहरा देखकर समझ गए कि उसके मन में और कुछ है। शायद उसने पाठ पर ध्यान दिया भी हो। अगर दिया है तो उसका जवाब उसके मन से बाहर ले आना है। इसी में उनकी सफलता है। हाँ हाँ बता, डरना मत। मास्टर जी ने देखा अप्पू की जबान पर जवाब था, हाँ हाँ। वह कांपते हुए बोला, kancha kancha. वे सक पका गए। कक्षा में भूचाल आ गया। Stand up. Master साहब की आंखों में चिंगारियां सुलग रही थी। अप्पू रोता हुआ बेंच पर चढ़ा। पड़ोसी कक्षा की टीचर ने दरवाजे से झांक कर देखा, फिर सम्मिलित हंसी।
रोकने की पूरी कोशिश करने पर भी वह अपना दुख रोक नहीं सका, सुबकता रहा। रोते रोते उसका दुख बढ़ता ही गया। सब उसकी तरफ देख देख कर उसकी हंसी उड़ा रहे हैं, रामन, मल्लिका सब। बेंच पर खड़े खड़े उसने सोचा, दिखा दूंगा सबको, जॉर्ज को आने दो। जॉर्ज जब आए, जॉर्ज के आने पर वह कंचा खरीदेगा, कंचे खरीदेगा। इनमें से किसी को वह खेलने नहीं बुलाएगा, कंचे को देख ललचाएंगे। इतना खूबसूरत कंचा कंचा है, हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे, बड़े आंवले जैसे। तब शक हुआ, कंचा मिले कैसे? क्या मांगने पर दुकानदार देगा? जॉर्ज को साथ लेकर पूछे तो नहीं दे तो? कई प्रश्न जो है उसके मन में उठ रहे थे। किसी को शक हो तो पूछ लो। मास्टर जी ने उस घंटे का सबक समाप्त किया। क्या किसी को कोई शक नहीं? अप्पू की शंका अभी दूर नहीं हुई थी। वह सोच रहा था, क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचा नहीं देगा? अगर खरीदना ही पड़े तो कितने पैसे लगेंगे? रामन ने मास्टर जी से सवाल किया और उसे सवाल का जवाब मिला। अम्मिनी ने शंका का समाधान कराया। कई छात्रों ने यह दोहराया। अप्पू, क्या सोच रहे हो? मास्टर जी ने पूछा। हूँ, पूछ लो ना, शंका क्या है? शंका जरूर है। क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचे देगा? नहीं तो कितने पैसे लगेंगे? क्या पाँच पैसे में मिलेगा? दस पैसे में? क्या सोच रहे हो? पैसे? क्या? कितने पैसे चाहिए? किसके लिए? वह कुछ नहीं बोला। हरी लकीर वाले सफ़ेद गोल कंचे उसके सामने से फिसलते गए। मास्टर जी ने पूछा, क्या रेलगाड़ी के लिए? उसने सिर हिलाया। बेवकूफ़, रेलगाड़ी को पैसे से खरीद नहीं सकते। अगर मिले तो उसे लेकर क्या करेगा? वह खेलेगा, जॉर्ज के साथ खेलेगा, रेलगाड़ी नहीं, कंचा। चपरासी एक नोटिस लाया। मास्टर जी ने कहा, जो फीस लाए हैं वे ऑफिस जाकर जमा कर दें। बहुत से छात्र गए। राजन ने जाते जाते अप्पू के पैर में चिकोटी काट ली। उसने पैर खींच लिया। उसे याद आया, उसे भी फीस जमा करनी है। पिताजी ने उसे डेढ़ रुपया इसके लिए दिया है। उसने अपनी जेब टटोल कर देखा, एक रुपये का नोट और पचास पैसे का सिक्का। वह बेंच से उतरा। किधर? मास्टर जी ने पूछा। उसके कंठ से खुशी के बुलबुले उठे। फीस देनी है। फीस मत देना, मास्टर ने कहा। वह झिझकता रहा। On the bench. वह बेंच पर चढ़कर रोने लगा। क्या भविष्य में कक्षा में ध्यान से पढ़ेगा? ध्यान ध्यान दूंगा। वह दफ्तर गया। दफ्तर में बड़ी भीड़ थी। बच्चों, एक एक करके आओ, क्लर्क बाबू बता रहे हैं, पहले मैं आया हूँ।
हूँ, मैं ही आया हूँ, मेरे बाकी पैसे। इस शोरगुल से अप्पू दूर खड़ा रहा। रामन ने फीस जमा की, मल्लिका ने जमा की, अब थोड़े से लड़के ही बचे हैं। वह सोच रहा था, जॉर्ज को साथ लेकर चलूं तो देगा ना? शायद दे, नहीं तो कितने पैसे लगेंगे? पाँच पैसे, दस पैसे। हरी लकीरों लकीरों वाले गोल सफ़ेद कंचे। घंटी बजने पर फीस जमा किए हुए सभी बच्चे उधर से चले। वह भी चला, मानो नींद से जागकर चल रहा हो। क्या सब फीस जमा कर चुके? कक्षा छोड़ने से पहले छोड़ने के पहले मास्टर जी ने पूछा। वह नहीं उठा। शाम को थोड़ी देर इधर उधर टहलता रहा। लड़के गीली मिट्टी में छोटे गड्ढे खोदकर कंचे खेल रहे थे। वह उनके पास नहीं गया। शाम को दे इधर उधर टहलता रहा। लड़के गीली मिट्टी में छोटे गड्ढे खोदकर कंचे खेल रहे थे। वह उनके पास नहीं गया। फाटक के सींचे थामे उसने सड़क की तरफ देखा। वहाँ उस मोड़ पर दुकान है। दुकान में अलमारी, बाहर खड़े खड़े छू सकेगा। अलमारी में शीशे के जार हैं। उनमें एक जार में पूरा बस्ता कंधे पर लटकाए वह चलने लगा। दुकान नज़दीक आ रही है। उसकी चाल की तेजी बढ़ी। वह अलमारी के सामने खड़ा हो गया। दुकानदार हंसा। उसे मालूम हुआ कि दुकानदार उसके इंतज़ार में है। वह भी हंसा। कंचा चाहिए है ना? उसने सिर हिलाया। दुकानदार जार का ढक्कन जब खोलने लगा तब अप्पू ने पूछा, अच्छे कंचे हैं ना? बढ़िया, फर्स्ट क्लास कंचे। तुम्हें कितने कंचे चाहिए? कितने कंचे चाहिए? कितने कंचे? कितने चाहिए? कितने? उसने जेब में हाथ डाला। एक रुपया और पचास पैसे हैं। उसने वह निकाल कर दिखाया। दुकानदार चौंका, इतने सारे पैसों के सबके? पहले कभी किसी लड़के ने इतनी बड़ी रकम से कंचे नहीं खरीदे थे। इतने कंचों की ज़रूरत क्या है? वह मैं नहीं बताऊंगा। दुकानदार समझ गया, वह भी किसी ज़माने में बच्चा रहा था। उसके साथी मिलकर खरीद रहे होंगे, यही उनके लिए खरीदने आया होगा। वह कंचे खरीदने की बात जॉर्ज के सिवा और किसी को बतला नहीं बतलाना नहीं चाहता था। दुकानदार ने पूछा, क्या तुम्हें कंचा खेलना आता है? वह नहीं जानता था। तो फिर कैसे कैसे सवाल पूछ रहा है? उसका धीरज जवाब दे रहा था। उसने हाथ फैलाया, दे दो। दुकानदार हंस पड़ा। वह भी हंस पड़ा। कागज़ की पोटली छाती से चिपटाए वह नीम के पेड़ों की छांव में चलने लगा। कंचे अब उसकी हथेली में हैं, जब चाहे बाहर निकाल ले। उसने पोटली हिलाकर देखा।
वह हंस रहा था। उसका जी चाहता था काश पूरा जार उसे मिल जाता। जार मिलता तो उसके छूने से ही कंचे को छूने का एहसास होता। एकाएक उसे शक हुआ, क्या सब कंचों में लकीर होगी? उसने पोटली खोलकर देखने का निश्चय किया। बस्ता नीचे रखकर वह धीरे से पोटली खोलने लगा। पोटली खुली और सारे कंचे बिखर गए। वे सड़क के बीचों बीच पहुंच रहे हैं। क्षण भर शक पकाने के बाद वह उन्हें चुनने लगा। हथेली भर गई। वह चुने हुए कंचे कहाँ रखें? स्लेट और किताब बस्ते से बाहर रखने के बाद कंचे बस्ते में डालने लगा। एक, दो, तीन, चार। एक कार सड़क पर ब्रेक लगा रही थी। वह उस वक्त भी कंचे चुनने में मग्न था। ड्राइवर को इतना गुस्सा आया कि उस लड़के को कच्चा खा जाने की इच्छा हुई। उसने बाहर झांक कर देखा, वह लड़का क्या कर रहा है। तो देख रहे हैं ना बच्चों आप यहाँ पर यहाँ पर जो है अप्पू के सारे कंचे पोटली खोलने से सड़क पर गिर गए और यहाँ पर आकर एक कार ने अचानक ब्रेक मारा और ड्राइवर बाहर झांक कर देख रहा है यहाँ पर से कि ये बच्चा आखिर बीच सड़क में बैठे क्या कर रहा है। हॉर्न की आवाज़ सुन कंचे चुनते अप्पू ने बीच में सिर उठाकर देखा, सामने एक मोटर है और उसके भीतर ड्राइवर। उसने सोचा, क्या कंचे उसे भी अच्छे लग रहे हैं, शायद वह भी मज़ा ले रहा है। तो इस प्रकार से बच्चों आगे पढ़ते हैं। एक कंचा उठाकर उसे दिखाया और हंसा, बहुत अच्छा है ना। ड्राइवर का गुस्सा हवा हो गया, वह हंस पड़ा। बस्ता कंधे पर लटकाए, स्लेट, किताब, शीशी, पेंसिल सब छाती से चिपकाए वह घर आया। उसकी माँ शाम की चाय तैयार कर उसकी राह देख रही थी। बरामदे की बेंच पर स्लेट और किताबें फेंककर वह दौड़कर माँ के गले लग गया। उसके लौटने में देर होते देख माँ घबराई हुई थी। उसने बस्ता जोर से हिलाकर दिखाया। अरे यह क्या है? माँ ने पूछा। मैं नहीं बताऊंगा, वह बोला। मुझसे नहीं कहेगा, कहूँगा माँ। आंखें बंद कर लो। माँ ने आंखें बंद कर ली। उसने गिना, वन टू थ्री। माँ ने आंखें खोल कर देखा, बस्ते में कंचे ही कंचे थे। वह कुछ और हैरान हुई, इतने सारे कंचे कहाँ से लाया? खरीदे हैं पैसे। पिताजी की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए उसने कहा, दोपहर को दिए थे ना। माँ ने दांतों तले उंगली दबाई, फीस के पैसे, इतने सारे कंचे काहे को लिए? आखिर खेलोगे किसके साथ? उस घर में सिर्फ वही है। उसके बाद एक मुन्नी हुई थी, उसकी छोटी बहन, मगर माँ की पलकें भीग गई। उसकी माँ रो रही है। अप्पू नहीं जान सका कि माँ क्यों रो रही है। क्या कंचा खरीदने से ऐसा तो नहीं हो सकता? तो फिर उसकी आंखों के सामने बूढ़ा दुकानदार और कार का ड्राइवर खड़े खड़े हंस रहे थे। वे सब पसंद करते हैं, सिर्फ माँ को कंचे क्यों पसंद नहीं आए? शायद कंचे अच्छे नहीं हैं। बस्ते से आंवले जैसे कंचे निकालते हुए उसने कहा, बुरे कंचे हैं, है ना? नहीं अच्छे हैं, देखने में बहुत अच्छे लगते हैं ना? बहुत अच्छे लगते हैं। वह हंस पड़ा। उसकी माँ भी हंस पड़ी। आंसू से गीले माँ के गाल पर उसने अपना गाल सटा दिया। अब उसके दिल से खुशी छलक रही थी। तो बच्चों, ये था यहाँ पर आपका पाठ और इस पाठ के लेखक यानी कि लेखिका है यहाँ पर टी पद्मनाभन। तो यहाँ पर जो है ये पाठ किसका लिखा हुआ है? टी पद्मनाभन का, आप देख सकते हैं। और आइए इसके बाद देख लेते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो बच्चों, ये है आपका पाठ kancha और हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर पाठ का सारांश। अभी हमने आपको पाठ पढ़कर सुनाया था। उम्मीद है कि आपने भी हमारे साथ साथ पाठ पढ़ा होगा और पाठ में जो कहानी लिखी थी उसका आनंद लिया होगा। आइए जान लेते हैं यहाँ पर पाठ का सारांश और आप इसे अपनी नोटबुक में नोट भी करें ताकि कहानी आपको इस छोटे से रूप में अच्छी सी याद भी हो जाए। तो पढ़ें बच्चों, इस कहानी में लेखक श्री टी पद्मनाभन ने बाल जीवन का सुंदर चित्रण किया है। कैसे एक बालक अपने खेलने का के सामान बाकी अन्य चीज़ों से ऊपर रखता है और किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहता। अप्पू हाथ में बस्ता लटकाए नीम के पेड़ों की घनी छाया से गुजर रहा था। वह सियार कौवे की कहानी का मन ही मन मजा ले रहा था। वह चलते चलते एक दुकान पर पहुंचा जहां अलमारी में कांच के जार रखे थे। कंचे सफ़ेद गोल बड़े आंवले जैसे दिख रहे थे। वह कंचे को देखते देखते उसमें खो गया। वह कंचे लेना चाहता था, लेकिन स्कूल की घंटी सुनते ही दौड़ पड़ा। स्कूल में देरी से आने पर वह सबसे पीछे बैठा। उसके सहपाठी रामन, मल्लिका, अम्मू आदि आगे बैठे थे। जॉर्ज तो उसका सहपाठी था, आज बुखार होने के कारण स्कूल नहीं आया था। वह उसके बारे में सोचने लगा क्योंकि वह कंचे का अच्छा खिलाड़ी था। मास्टर साहब उस समय रेलगाड़ी के बारे में पढ़ा रहा था, यानी यहाँ पर आप लिखेंगे पढ़ा रहे थे, परंतु अप्पू का ध्यान पढ़ाई में नहीं था। वह अभी भी कंचे के बारे में सोच रहा था। इतने में ही उसे एक चौक का टुकड़ा आ लगा और वह खड़ा हो गया। मास्टर जी उसके पास आकर डांटने लगे। मास्टर जी उसका चेहरा देखकर समझ गए कि इसका ध्यान कहीं और था। उन्होंने अप्पू से प्रश्न पूछा जिसका जवाब वह नहीं दे पाया। मास्टर जी ने उसे बेंच पर खड़ा कर दिया। सभी बच्चे अपनी हंसी सभी बच्चे उसकी हंसी उड़ा रहे थे। वह रोने लगा। बेंच पर खड़ा अप्पू अभी भी कंचों के बारे में ही सोच रहा था। वह सोच रहा था कि जॉर्ज के आने पर कंचे खेलेगा। जॉर्ज के साथ वह दुकान पर या दुकानदार के पास जाएगा। मास्टर जी ने अपना घंटा समाप्त कर चले थे, यानी कि मास्टर जी अपना घंटा समाप्त कर चले गए। अप्पू भी अप्पू वह भी यही सोच रहा था कि कंचे कैसे मिल जाएं। मास्टर जी ने सब बच्चों को फीस भरने के लिए कहा। सब बच्चे अपनी अपनी फीस भरने क्लर्क के पास चले गए। मास्टर जी के कहने पर अप्पू भी बेंच से उतरकर फीस भरने गया। बच्चे एक एक करके फीस भरने लगे। ज़्यादातर बच्चों ने फीस भर दिया, लेकिन अप्पू अभी भी कंचे के बारे में सोच रहा था। घंटी बजने पर सभी बच्चे कक्षा में आ गए। शाम को वह इधर उधर घूमता रहा। मोड़ पर उसी दुकान पर पहुंचकर वह शीशे के जार में रखे कंचे देखने लगा। उसने अपनी फीस के एक रुपया पचास पैसे के उस दुकानदार से कंचे खरीद लिए। जब वह कंचे लेकर घर आ रहा था तो रास्ते में उसे देखने के लिए जैसे ही कागज़ की पुड़िया खोला उसने तो सारे कंचे बिखर गए। अब वह उन्हें चुनने लगा। अपनी किताब बाहर निकाल वह कंचे बस्ते में डालने लगा। वह उसे बस्ते में डालने लगा। वह उसे चुनने लगा। तभी एक गाड़ी आई और वहाँ रुक गई। गाड़ी की जो गाड़ी का ड्राइवर था वो भी अप्पू को को देखकर बहुत गुस्सा आया उसे, पर उसे खुश देखकर वह मुस्कुरा कर चला गया। जब अप्पू घर पहुंचा और माँ को कंचा दिखाया तो माँ इतने सारे कंचे देखकर हैरान हो गई। अप्पू ने बताया कि वह फीस के पैसों से कंचे खरीद लाया है। माँ ने कहा कि अब खेलोगे किसके साथ? यह कहकर माँ रोने लगी, क्योंकि उसकी एक बहन थी मुन्नी, जो अब दुनिया में नहीं रही थी। तब अप्पू ने माँ से पूछा कि आपको कंचे अच्छे नहीं लगे? माँ उसकी भावनाओं को समझ गई और हंसकर बोली, बहुत अच्छे हैं। तो बच्चों, ये थी यहाँ पर इस कंचा जो कहानी थी आपका आपकी उसका सारांश जो कि हमने आपको यहाँ पर सुनाया। और आप चाहें तो इसे अपनी नोटबुक में नोट कर लें और इस कहानी को अच्छे से याद भी कर लें। आइए इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पर कुछ कठिन शब्दार्थ हैं आपके लिए जो पाठ में आए होंगे, तो आप उन्हें अपनी नोटबुक में नोट करें और इनका जो है अर्थ याद भी रखें। जैसे केंद्रित होना, तो केंद्रित का मतलब होता है स्थिर होना, छाँव का मतलब छाया, नौ दो ग्यारह होना मतलब भाग जाना, और जार का मतलब होता है एक कांच का डिब्बा होता है, कतार मतलब पंक्ति, आकृष्ट मतलब आकर्षित, टुकर टुकर ताकना मतलब टकटकी लगाकर देखना, निषेध मतलब मना करना, थामे मतलब पकड़े रहना, मात खाना हार जाना।
और इसके बाद आंखों में चिंगारी सुलगना मतलब बहुत अधिक क्रोधित होना। इसके बाद सुबकना मतलब धीमी आवाज़ में रोना, चिकोटी काटना मतलब चुटकी देना। और सीख से क्या होते हैं, लकड़ी के फट्टे, रकम मतलब पैसे, पोटली मतलब थैली। और गुस्सा होना मतलब कि गुस्सा शांत हो जाना, काहे मतलब क्यों। इस प्रकार से आप इन प्रश्नों के उत्तर जो आपके लिए यहाँ पर जो शब्दार्थ दिए हैं इन्हें अपनी नोटबुक में नोट करेंगे। आइए इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पर कुछ पाठ से संबंधित प्रश्न और उनके उत्तर। तो बच्चों इसके बाद आइए यहाँ पर देखते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो आपके लिए यहाँ पर पहला प्रश्न है, कंचे जब जार से निकलकर अप्पू के मन की कल्पना में समा जाते हैं तब क्या होता है? तो आप उत्तर लिखेंगे, कंचे जब जार से निकलकर अप्पू के मन की कल्पना समा जाते हैं तो वह उनकी ओर पूरी तरह से सम्मोहित हो जाता है। उसे लगता है जैसे कंचों का जार बड़ा होकर आसमान सा बड़ा हो गया और वह उसके भीतर चला गया। वहाँ और कोई नहीं था, वह अकेला ही कंचे चारों ओर बिखेरता हुआ मज़े से खेल रहा था। हरी लकीर वाले सफ़ेद आंवले से गोल कंचे उसके दिमाग में पूरी तरह छा गए। मास्टर जी कक्षा में पाठ रेलगाड़ी का पढ़ा रहे थे, लेकिन उसके दिमाग में कंचों का खेल चल रहा था। उसे मास्टर जी द्वारा बनाया गया बॉयलर भी कंचे के जार के जैसा ही नजर आता है। उसने कंचों के चक्कर में मास्टर जी से डांट भी खाई, लेकिन उसका दिमाग तो केवल कंचों के बारे में ही लगा हुआ था। इसके बाद अगला प्रश्न है आपके लिए दूसरा, दुकानदार और ड्राइवर के सामने अप्पू की क्या स्थिति है? वे दोनों उसको देखकर पहले परेशान होते हैं, फिर हंसते हैं, कारण बताइए। तो आप उत्तर लिखेंगे, दुकानदार और ड्राइवर के सामने अप्पू एक छोटा नादान बच्चा है। आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर यह है दूसरे प्रश्न का उत्तर। दुकानदार और ड्राइवर के सामने अप्पू एक छोटा नादान बच्चा है जो अपनी ही दुनिया में मस्त है। दुकानदार उसे देखकर पहले परेशान होता है। वह कंचे देख रहा देख तो रहा है लेकिन खरीद नहीं रहा। उसे लगता है कहीं ये जार को गिराकर तोड़ तो नहीं देगा। फिर जैसे ही अप्पू ने कंचे खरीदे तो वह हंस दिया। ऐसे ही जब अप्पू के कंचे सड़क पर बिखर जाते हैं तो तेज़ रफ्तार से आती कार का ड्राइवर यह देखकर परेशान हो जाता है कि वह दुर्घटना की परवाह किए बिना सड़क पर कंचे बीन रहा है। लेकिन जैसे ही अप्पू उसे इशारा करके अपना कंचा दिखाता है, वह उसकी बचपन की शरारत समझकर हंसने लगता है। इस प्रकार दुकानदार और ड्राइवर पहले अप्पू की हरकतों से खींचते हैं, बाद में उसकी बाल सुलभ चंचलता को देखकर हंस पड़ते हैं। इस प्रकार से आप दूसरे प्रश्न का उत्तर लिखेंगे।
अब है यहाँ पर आपके लिए तीसरा प्रश्न। मास्टर जी की आवाज़ अब कम ऊंची थी, वे रेलगाड़ी के बारे में बता रहे थे। मास्टर जी की आवाज़ धीमी क्यों हो गई होगी, लिखिए। तो आप उत्तर लिखेंगे, पाठ के शुरुआत में मास्टर साहब सब बच्चों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए शायद ऊंची आवाज़ में बात कर रहे थे, पर जब उन्हें लगा कि अब सब बच्चे उनके पाठ में ध्यान मगन हो गए, तब उन्होंने अब पाठ समझाने की मुद्रा अपनाने के कारण अपनी आवाज़ को धीमा कर दिया होगा। इसके बाद चौथा प्रश्न है आपके लिए, कंचे, गिल्ली डंडा, गेंद तड़ी यानी कि पिट्ठू। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर गेंद तड़ी मतलब पिट्ठू। जैसे गली मोहल्लों में गली मोहल्लों के कई ऐसे खेल हैं जो बच्चों में बहुत लोकप्रिय हैं। आपके इलाके में ऐसे कौन कौन से खेल खेले जाते हैं, उनकी सूची बनाइए। तो बच्चों यहाँ पर आप सूची बनाते समय अपने इलाके में खेले जाने वाले खेलों के बारे में सूची बना सकते हैं और कुछ इसमें से इस प्रकार भी आप उत्तर लिख सकते हैं। हमारे इलाके में लगोरी, पतंग उड़ाना, कबड्डी, खो खो, क्रिकेट आदि खेल खेले जाते हैं। इसके बाद बच्चों आइए देख लेते हैं यहाँ पर अगला प्रश्न। तो बच्चों यहाँ पर आपके लिए ये पांचवा प्रश्न, इसमें पूछा गया है किसी एक खेल को खेले जाने की विधि को अपने शब्दों में लिखिए। तो आइए उत्तर आप कैसे लिखेंगे, जैसे कि गिल्ली डंडा। गिल्ली डंडा कैसे खेला जाता है? इस खेल में एक स्थान पर छोटा सा गड्ढा बना दिया जाता है, उस पर लकड़ी की एक गिल्ली रखी जाती है। इस गिल्ली को प्रतिद्वंदी यानी कि दूसरी टीम का खिलाड़ी एक नुकीले डंडे से ऊपर उछालता है। दूसरे खिलाड़ी उस गिल्ली को लपकने का प्रयास करते हैं। यदि गिल्ली लपक ली जाती है तो खिलाड़ी को आउट माना जाता है। इस प्रकार से आप इस पांचवें प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद बच्चों आइए देखते हैं छठा क्वेश्चन। आपके लिए यहाँ पर छठा प्रश्न है, आप कहानी को क्या शीर्षक देना चाहेंगे? आप उत्तर लिख सकते हैं सफ़ेद बड़े आंवले से कंचे, और चाहें तो अपने हिसाब से भी इसका शीर्षक आप दे सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पर भाषा की बात। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर भाषा की बात। तो इस यहाँ पर सातवां प्रश्न आपके लिए, नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित मुहावरे किन भावों को प्रकट करते हैं? इन भावों से जुड़े दो दो मुहावरे बताइए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं पहला मुहावरा है माँ ने दांतों तले उंगली दबाई, और दूसरा है सारी कक्षा सांस रोके हुए उसी तरफ देख रही है। तो यहाँ पर है एक मुहावरा है सांस रोके हुए और दूसरा है दांतों तले उंगली दबाना। तो इनका आप अर्थ लिखेंगे और वाक्य में प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप इस प्रकार से उत्तर में एक टेबल बनाएंगे और यहाँ पर मुहावरा लिखेंगे, यहाँ पर उसका भाव लिखेंगे और यहाँ पर वाक्य बनाकर लिखेंगे। तो आप कैसे लिखेंगे, जैसे दांतों तले उंगली दबाना, और मतलब हैरान होना, विस्मित होना, इनका मतलब क्या होता है, भाव क्या होता है, आश्चर्यचकित होना। जैसे कि कारीगरों की नक्काशी देखकर मैं हैरान हो गया, झांसी की रानी वीरता देखकर अंग्रेज भी विस्मित हो उठे। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। उसके बाद सांस रोके हुए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी प्रकार सांस रोके हुए, दम साधे खड़े रहना, प्राण सूख जाना। और यहाँ पर जो है भाव होगा इसका डर के मारे। और यहाँ पर वाक्य बनाएंगे आप, इतने लंबे सांप को सभी दम साधे देख रहे थे। और दूसरा लिखेंगे, पिताजी को गुस्से में देखते ही मेरे प्राण सूख गए। इस प्रकार से आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ध्यान दें आप, विशेषण, आठवां प्रश्न है, विशेषण कभी कभी एक से अधिक शब्दों के भी होते हैं। नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित हिस्से क्रमशः रकम और कंचे के बारे में बताते हैं, इसलिए वे विशेषण हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान दें, पहला है कभी, पहले कभी किसी ने इतनी बड़ी रकम से कंचे नहीं खरीदे। और दूसरे में है बढ़िया सफ़ेद गोल कंचे। इसी प्रकार कुछ विशेषण नीचे दिए गए हैं, इनका प्रयोग कर वाक्य बनाएं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठंडी अंधेरी रात, खट्टी मीठी गोलियाँ, ताज़ा स्वादिष्ट भोजन, स्वच्छ रंगीन कपड़े। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप इसका उत्तर लिखेंगे। यहाँ पर पहला है उफ आज की रात बड़ी ठंडी अंधेरी रात है। दूसरे में लिखेंगे आप, इतनी सारी खट्टी मीठी गोलियां माँ लेकर आई हैं। और तीसरा लिखेंगे, चलो बच्चों ताज़ा स्वादिष्ट भोजन आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। और चौथा लिखेंगे, स्वच्छ रंगीन कपड़े हमारी रानी बेटी पहनेगी। इस प्रकार से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर इस प्रकार ये थे सारे के सारे आपके कंचा पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। और आप इन्हें अपनी नोटबुक में नोट करें और इन्हें परीक्षा के लिए अच्छी सी तैयारी के साथ याद भी करें। आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।